नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, की हाल चाल। मैं रोहित आप सभी का स्वागत करता हूं CLAT Adda247 पर। उम्मीद आप सभी बढ़िया होंगे। आज के सेशन की शुरुआत करेंगे, बहुत ही शानदार अल्टीमेट क्लास रहने वाली है। पूरे मार्च का Current Affairs मात्र एक से डेढ़ घंटे की क्लास में हम यहाँ पर खत्म करने वाले हैं। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करूंगा आप सभी के साथ में। तो चलते हैं विदाउट वेस्टिंग our time सीधे कि हम क्या क्या इसमें कवर करेंगे। अवार्ड्स एंड ऑनर्स रहेंगे, एक्सरसाइजेज हैं, स्पोर्ट्स न्यूज़ हैं, रैंक्स एंड इंडेक्सेज हैं, ये सब आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। Government schemes, important days, international newses, तो ये सारी की सारी जितनी न्यूज़ेज होगी वो आज के सेशन में कवर की जाएंगी। सबसे पहला हमारा सेक्शन है अवार्ड्स एंड ऑनर्स का। तो जब हम अवार्ड्स एंड ऑनर्स में जाते हैं, अवार्ड्स एंड ऑनर्स में आपका पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। First question on your screen की who has been recently awarded the Abel prize 2024। Abel prize बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। एबल प्राइज की जब हम बात करते हैं, ये नोबेल प्राइज की तरह ही होता है, लेकिन नोबेल प्राइज आपका सिक्स कैटेगरीज में दिया जाता है, जिसमें पहला आपका जो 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 कि आपका मेडिसिन में दिया जाता है, फिजिक्स में दिया जाता है, केमिस्ट्री में दिया जाता है, पीस के लिए दिया जाता है और और यहाँ पर लिटरेचर के लिए दिया जाता है और इकोनॉमिक्स के लिए दिया जाता है। लेकिन मैथ्स के लिए एबल प्राइज दिया जाता है। एबल एबल प्राइज जो है वो आपको माइकल तालाग्रांड का नाम जो है वो आपको यहाँ से याद रखना है। सी इसका सही जवाब होगा, मिशेल टैलग्रांड। मिशेल टैलग्रांड का नाम जो है वो आपके लिए यहाँ से इंपॉर्टेंट बनेगा। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, good evening all of you. तो एक बार सेशन को सभी लोग लाइक और शेयर करके आ जाना अपने सभी साथियों के साथ में। नेक्स्ट अभी अगर हम बात करें तो फोटो में आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे, ये आपके जो स्क्रीन पे देख रहे हैं ये मिशेल टैलग्रांड है और इनको 2024 के लिए एबल प्राइज जो है वो दिया गया है। ये आप ध्यान रखिएगा। एबल प्राइज जो है नोबेल प्राइज ऑफ मैथमेटिक्स है, ये आपको ध्यान में रखना है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, बताएं फटाफट से कि इसका सही जवाब क्या होगा। Who was announced to be given Devi Shankar Awasthi Samman 2024? Devi Shankar Awasthi Samman 2024 किसको दिया गया है, ये आपसे यहां पर पूछा गया है। स्पीड में आप सभी इसका आंसर बताएंगे कि सही जवाब क्या होगा। हाँ जी, एक बार सेशन को लाइक और शेयर करके जरूर आइएगा। यहां अगर हम इसके करेक्ट आंसर की बात करें तो निशांत आपको यहां से याद रखना है कि देवी शंकर अवस्थी सम्मान जो है वो 2024 के लिए किसे दिए जाने की घोषणा की गई है। निशांत नाम आपको यहां से याद रखना है। ये जो फोटो में आप देख रहे हैं ये निशांत जी हैं और इनको उनतीसवां देवी शंकर अवस्थी सम्मान 2024-23 जो है वो यहाँ पर दिया गया है। बात करें कि इनकी किस बुक के लिए इनको दिया गया है तो कविता पाठक आलोचना, ये इनकी क्रिटिसिज्म बुक है, इसके लिए इनको ये ऑनर दिया गया है। ठीक है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। ट्वेंटी एट्थ की बात करते हैं तो सुजाता नाम आपको ध्यान में रखना है। सुजाता की बुक थी आलोचन आलोचना का स्त्री पक्ष, उनको जो है वो अट्ठाईसवां देवी शंकर अवस्थी अवार्ड दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बताएं फटाफट से कि इसका आंसर क्या होगा कि which country has honoured Narendra Modi with its highest civilian award the order of the Druk Gyalpo. बताएं, स्पीड में आंसर करें कि इसका सही जवाब क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। स्पीड में आंसर करिए और एक बार सेशन को लाइक शेयर करके आ जाइए अपने सभी साथियों के साथ में। हाँ, मैं भी यहाँ पर आ, शेयर कर दे रहा हूँ और एक एक बार आप लोग भी जो है वो शेयर कर दीजिए अपने सभी आ, दोस्तों के साथ में। चलिए, वेल डन। हाँ, तो यहाँ अगर हम आगे चलें, इसके करेक्ट आंसर की बात करें तो इसका आंसर हो जाएगा भूटान। ये आप ध्यान रखिएगा कि किस देश ने नरेंद्र मोदी को अपना दे, अपने देश का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार दिया है, order of the Druk Gyalpo. ये आपसे पूछा जा सकता है कि कहाँ का है, तो आंसर हो जाएगा भूटान, इसका करेक्ट आंसर होगा। भूटान के द्वारा जो है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को Druk Gyalpo, Bhutan order of Druk Gyalpo honour जो है वो दिया गया है। ये किसके द्वारा दिया गया है, तो केसर नामग्येल वांगचुक के द्वारा दिया गया है। और first non Bhutanese head of state to be conferred this award. और ये इस ये जो पुरस्कार है वो पहले गैर भूटानी राष्ट्राध्यक्ष हैं जिनको ये पुरस्कार जो है वो दिया गया है, ये अवार्ड दिया गया है। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका आपकी स्क्रीन पे, स्पीड में आंसर करें कि which organisation gives the Ramnath Goenka excellence in journalism award. Ramnath Goenka journalism award जो है वो किसके द्वारा दिया गया है? आंसर की बात करें द इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर के द्वारा। रामनाथ गोयनका उत्कृष्टता पत्रकारिता पुरस्कार कौन सा संगठन देता है? वो दिया जाता है इंडियन एक्सप्रेस अखबार के द्वारा। तो ये आप ध्यान में रखिएगा कि the new the Indian Express the newspaper. इसका सेवनटीन्थ एडिशन इस बार हुआ है, सत्रहवां एडिशन हुआ है, दिया गया है तेरह कैटेगरीज में ये दिया जाता है। नई दिल्ली में हेल्ड किया गया था। चीफ गेस्ट के रूप में नितिन गडकरी जी जो है वो आपके रहे हैं। नितिन गडकरी किस के पास में अभी अगर हम बात करें कि कौन सी मिनिस्ट्री का कार्यभार रहा है, इनका एक बयान भी बीच में आया था कि मैंने आज तक कोई भी घोटाला नहीं किया या फिर मैं आज तक किसी घोटाले में नहीं फंसा हूँ। तो इसलिए मैंने आपसे पूछा है कि इनके पास कौन सी मंत्रालय, कौन सा कौन सी मिनिस्ट्री है, वो आप कमेंट करके बताइए। और आगे यहाँ पर बात करें तो ये अवार्ड किसके द्वारा दिया जाता है वो हम देख चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है।
स्पीड में आंसर बताएंगे। Who has been selected for the thirty third Saraswati Samman by K K Birla Foundation. बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जब बात की जाती है सरस्वती सम्मान की। सरस्वती सम्मान बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि बताइए सरस्वती सम्मान किसके द्वारा दिया जाता है। हाँ, मैं एकदम बढ़िया हूँ, मैं एकदम जबरदस्त हूँ। एक क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा जा सकता है कि बताएं सरस्वती सम्मान जो है वो किसके द्वारा दिया जाता है। तो सरस्वती सम्मान के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। प्रभा वर्मा का नाम जो है वो आप यहाँ से याद रखेंगे कि प्रभा वर्मा को सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है। तैंतीसवां जो सरस्वती सम्मान है वो किसको दिया गया है? प्रभा वर्मा को दिया गया है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। और इनका नोबल क्या है? तो रौद्र सथविकम जो है वो इनका नोबल है, इसके लिए इनको ये सम्मान दिया गया है। बात करें तो ये, ये जो ये जो नोबल इनके द्वारा लिखा गया ये मलयालम लैंग्वेज में लिखा गया था, ये आप यहाँ से याद रखेंगे। सिलेक्शन कमेटी को हेड किसके द्वारा किया गया? तो उसको किया गया है सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं अर्जन कुमार सिकरी जी, इनके द्वारा किया गया है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे है, स्पीड में आप इसका आंसर बताएंगे कि इसका सही जवाब क्या होगा। हाँ जी, क्वेश्चन कह रहा है who has been chosen as the Sangeet Kalanidhi award for the 2024। Sangeet Kalanidhi award की बात की गई है कि 2024 के लिए किसको चुना गया है संगीत कलानिधि अवार्ड। हाँ जी, स्पीड में आंसर बताएं, संगीत कलानिधि अवार्ड। Well done. तो संगीत कलानिधि अवार्ड की जब हम बात करते हैं, संगीत कलानिधि अवार्ड आपको ध्यान में रखना है टीएम कृष्णा का नाम। किसका? टीएम कृष्णा का नाम आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की अगर हम यहाँ पर बात करें तो पॉइंट इंपॉर्टेंट है, संगीत कलानिधि अवार्ड जो है 2024 के लिए टीएम कृष्णा जी को दिया गया है। ये कार कार्नेटिक सिंगर हैं म्यूजिक एकेडमी के। नृत्य कलानिधि अवार्ड जो है वो नीना प्रसाद जी को दिया गया है, जो कि आपकी मोहिनीअट्टम एक्सपोनेंट है। मोहिनीअट्टम जो है मोहिनीअट्टम से संबंधित है। आपसे यहाँ पर आ, पूछा जाएगा कि बताइए कौन किससे रिलेटेड पर्सन है, किस आ, उससे रिलेटेड है, तो आपका आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए Neena Prasad was in news recently and she is related to which field, तो आंसर या फिर विच डांस, तो आपको मोहिनीअट्टम वहां से याद रखना है। नेक्स्ट देखेंगे कि who was recently who was recently honored with the prestigious PV Narasimha Rao Memorial Award for his philanthropic work in Mumbai. फटाफट से आंसर बताइए कि इसका सही जवाब क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा।
हाँ जी, स्पीड में आंसर करें, स्पीड में आंसर करना है सभी को, बहुत बहुत स्पीड में आ, सभी आंसर बताएंगे। करेक्ट आंसर की बात करें तो आंसर हो जाएगा रतन टाटा। किसको दिया गया है ये अवार्ड? तो आंसर हो जाएगा रतन टाटा जी को दिया गया है। ठीक, ये आप फोटो में आप देख पा रहे होंगे, ये रतन टाटा जी को अवार्ड दिया गया है, PV Narasimha Rao memorial award. PV Narasimha Rao ji की बात करें तो पीवी नरसिम्हा राव जी को भी, अभी नरसिम्हा राव जी को भी भारत रत्न से सम्मानित किया गया है, भारत रत्न से नवाजा गया है। भारत रत्न की बात करें पीवी नरसिम्हा राव जी की, ये प्राइम मिनिस्टर के तौर पर जब उन्नीस सौ इक्यानवे में थे तो इनके आ, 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 शासन में ही, इनके टाइम पीरियड में ही जो है वो आपका एलपीजी इंट्रोड्यूस कराया गया था, यानी कि लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण की जो नीति है वो इन्हीं के कार्यालय के दौरान जो है उसको इम्प्लीमेंट किया गया था। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो वो आप ध्यान रखिएगा। और ये PV Narasimha Rao memorial award अभी रिसेंटली ही रतन टाटा जी को दिया गया है और पीवी नरसिम्हा राव जी को भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। और ये क्यों दिया गया है तो परोपकारी योगदान की वजह से इनको ये पुरस्कार जो है वो दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप और बताएं फटाफट से कि who was honoured with the Chameli Devi Jain award 2024 outstanding women media person के लिए किसको दिया गया है? आउटस्टैंडिंग विमेन मीडिया पर्सन के लिए किसको दिया गया है? तो both B and C will be the right answer. Both B and C जो है वो आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा, वो आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। ठीक है, आगे अगर हम बात करें तो ये जो फोटो में आप देख रहे हैं ये इन दोनों लोगों को चमेली देवी जैन अवार्ड जो है वो दिया गया है, जिसमें ग्रीष्मा कुतार और रितिका चोपड़ा जी का नाम आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है कि बताएं who was honoured with the India UK achievers award in March 2024। फटाफट से आंसर करें कि इसका सही जवाब क्या होगा। बहुत ज्यादा तेज चल रहा हूं मैं, अरे तेज इसलिए चल रहा हूं क्योंकि ज्यादा से ज्यादा चीजें तुम लोग को मैं कवर करा दूं, ज्यादा से ज्यादा चीजें कवर करा दूं। जो लोग रिकॉर्डेड सेशन देखेंगे ना तो उनको ज्यादा टाइम बर्बाद नहीं होगा उनका, तुम लोग का भी टाइम बर्बाद नहीं हो, होगा। मनुष्य हो तो बलवान नहीं, समय हो तो बलवान, इस बात का ध्यान रखना। चलो इसीलिए थोड़ा सा स्पीड में चल रहा हूं। आंसर की बात करें तो इसका आंसर क्या होगा? India UK achievers award in March 2024, तो इसका सही जवाब क्या होगा? आंसर हो जाएगा इन लंदन, है ना। और यहां पर आसमा खान, आसमा खान का नाम आपको यहां से याद रखना है, ठीक है, आसमा खान।
और ये कहां पर हुआ था? तो लंदन में हुआ है। ISRO received the Aviation Week Laureates Award for which mission? बताएं, इसरो को किस मिशन के लिए एविएशन वीक लॉरेट्स का पुरस्कार दिया गया है? किस मिशन के लिए दिया गया है? हम्म किस मिशन के लिए दिया गया है? तो इनको दिया गया है चंद्रयान थ्री मिशन के लिए, चंद्रयान थ्री मिशन के लिए। ठीक है, चलो तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। चंद्रयान थ्री मिशन के लिए इसरो को हाल ही में एविएशन वीक लॉरियट्स अवार्ड दिया गया है, ये महत्वपूर्ण है। ठीक है, और ये किसके द्वारा रिसीव किया गया है? तो श्री प्रिय रंगनाथन जी के द्वारा रिसीव किया गया है, जो कि डिप्टी एम्बेसडर हैं इंडियन एम्बेसी में, यूएसए में। नेक्स्ट देखिए, बताइए, the International Astronomical Union has honoured with which Indian scientist by naming an asteroid after him. बताओ कि अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने किस भारतीय वैज्ञानिक के नाम पर एक क्षुद्र ग्रह का नाम रखकर उन्हें सम्मानित किया है? किसके नाम पर नाम रखा गया है, किसका नाम रखा गया है? तो आंसर होगा Jayant Murthy will be the right answer. Jayant Murthy ji के नाम पर नाम रखा गया है। ये इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन के द्वारा रीनेम किया गया है। इंडियन प्रोफेसर हैं जयंत मूर्ति जी। ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा। बाकी ये रिटायर्ड हैं आपके इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स से। ठीक है, चलो नेक्स्ट हम देखेंगे, नेक्स्ट चलेंगे तो अब हम कवर करेंगे स्पोर्ट्स रिलेटेड न्यूज़ेस। स्पोर्ट्स से रिलेटेड जितनी भी न्यूज़ेस हैं उनको कवर करेंगे। तो एक बार तुम लोग यार सेशन को लाइक और शेयर करके आ जाओ, जितने भी लोग लाइव देख रहे हैं एक बार सभी लोग सेशन को लाइक और शेयर करके आ जाओ। सभी एक बार सेशन को लाइक शेयर करके आ जाओ यार। आगे चलते हैं। On World Kabaddi Day 2024 which country created history by creating a Guinness World Record with the participation of 128 players? तो किसके द्वारा यहां पर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है कबड्डी, जिसमें 128 लोग खेले थे? आंसर हो जाएगा इंडिया के द्वारा गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है इंडिया के द्वारा। ठीक है, हाँ चलो मैं स्लो कर दे रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां पर आप ध्यान रखिएगा कि भारत के द्वारा यानी कि इंडिया के द्वारा गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है वो बनाया गया है, जिसमें 128 प्लेयर एक साथ कबड्डी खेले थे। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट बनेगा, 128 प्लेयर और आ, इंडिया, यहां पर इंडिया ने हिस्ट्री क्रिएट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है P S Sreejesh who was in the news recently belongs to which sport? P S Sreejesh की बात की गई है जो कि हाल ही खबरों में थे, हाल ही चर्चा में थे, और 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 ये किस स्पोर्ट्स से आते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाते हैं, तो स्पीड में आंसर करें कि ये किस स्पोर्ट्स से आते हैं। हाँ, ये किस स्पोर्ट से आते हैं, आंसर हो जाएगा हॉकी प्लेयर हैं। क्या है ये? हॉकी प्लेयर हैं। यहाँ पर अगर हम पी एस श्रीजेश की बात करें तो आप फोटो में देख पा रहे होंगे इनको appointed as a co chair F I H athletics committee. Indian team से स्टार गोलकीपर पी एस श्रीजेश और डिफेंडर जो है वो आपकी कैमिला कैरम जो है वो चिली विमेंस साइड से बनाई गई हैं। तो ये आप ध्यान रखिएगा। प्रेसिडेंट ऑफ हॉकी इंडिया कौन है? दिलीप टिर्की है, दिलीप टिर्की। पीएस श्रीजेश को स्पोर्ट्स में अर्जुन अवार्ड दिया गया था 2015 में और पद्मश्री दिया गया था इनको 2017 में। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे देखिए next, which team won the title of boxing sub junior national championship? बताएं, स्पीड में आंसर करें कि boxing sub junior national championship का खिताब किस टीम ने जीता है, किस टीम ने जीता है? हाँ जी, बहुत बहुत बढ़िया, स्पीड में आंसर बताइए कि इसका सही जवाब क्या होगा। Boxing sub junior national championship का खिताब किस टीम ने जीता है? हरियाणा, दिल्ली, महाराष्ट्र, बिहार। आंसर की बात करें कि इसका सही जवाब क्या होगा तो यहाँ आंसर हो जाएगा हरियाणा के द्वारा जीता गया है। किसके द्वारा जीता गया है? हरियाणा के द्वारा जीता गया है। ये आप, आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन कि who became the first Indian to score 12000 run in T twenty match. 12000 run T twenty match में किसके द्वारा बनाए गए हैं, किसने बनाए हैं 12000 रन? आंसर क्या होगा? आंसर होगा आपका विराट कोहली, ठीक है, विराट कोहली करेक्ट आंसर होगा। क्लियर, बहुत बहुत बढ़िया। एक बार सेशन को लाइक और शेयर करके आ जाओ। हाँ जी, आंसर की बात करें तो विराट कोहली आपको यहां से नाम याद रखना है कि Virat Kohli first Indian cricketer बने हैं जिन्होंने 12000 रन बनाए हैं टी ट्वेंटी क्रिकेट में। इसके इस यहां पर ये तो आपको ध्यान में रखना है। और किस किस के बीच में, तो चेन्नई सुपर किंग और रॉयल चैलेंजर्स जो बैंगलोर आरसीबी जो है उसके बीच में ये चिदम्बरम स्टेडियम में इनके द्वारा ये आ, रन जो है वो बनाए गए हैं, ये हिस्ट्री क्रिएट की गई है। Who became the first ever Indian paddler to lift a men's single trophy at a WTT Feeder Series event? बताएं, स्पीड में आंसर करें कि क्या होगा WTT Feeder Series event में पुरुष एकल ट्रॉफी उठाने वाले पहले पहले भारतीय पैडलर कौन बने हैं? पहले भारतीय पैडलर कौन बने हैं? हम्म चलिए बहुत शानदार। आंसर की बात करें तो कौन बने हैं, आंसर हो जाएगा साथियान आ, आ, आपके ज्ञानेश शेखरन, ज्ञान शेखरन, साथियान ज्ञान शेखरन का नाम आपको ध्यान में रखना है कि साथियान ज्ञान से ज्ञान शेखरन जो हैं ये आपके बेरूत में इन्होंने हिस्ट्री क्रिएट किया है और ये टाइटल लेने वाले आ, आ, आपके इंडियन बन गए हैं, first ever W T T feeder title लेने वाले। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं कि बताइए who has been appointed as the flag bearer of Indian contingent at the Paris Olympics. हम्म इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? पेरिस ओलंपिक्स 2024 में भारतीय दल का ध्वजवाहक किसे नियुक्त किया गया है? ध्वजवाहक किसे नियुक्त किया गया है, यानी कि आपका यहाँ पर फ्लैग बियरर की बात की गई है, किसको बनाया गया है? शरत कमल को बनाया गया है, शरत कमल को अपॉइंट किया गया है। Good evening all of you. Sharath Kamal का नाम आपको यहाँ से ध्यान में रखना है। प्लस यहाँ पर एक तो फ्लैग बियरर का तो इंपॉर्टेंट होता ही होता है कि फ्लैग बियरर कौन है, शरत कमल है। वहीं मैरी कॉम जो है ये आपके कौन बनी है, तो इनको chef de mission for the summer games बनाया गया है। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखना। आगे देखिए नेक्स्ट है कि who has replaced M S Dhoni as new captain of Chennai Super Kings in IPL 2024। बताएं इसका सही जवाब बताएं, इसका करेक्ट आंसर बताएं कि क्या होगा। आईपीएल 2024 की बात की गई है कि आईपीएल 2024 में अब तक जो है एम एस धोनी कैप्टन हुआ करते थे, नाउ कैप्टन से आ, अब ये एम एस धोनी कैप्टन नहीं है, अब किसको कैप्टन बनाया गया है, तो ऋतुराज गायकवाड़ को बनाया गया है। ऋतुराज गायकवाड़ को यहाँ पर कैप्टन बनाया गया है, किसका? सी एस के का, यानी कि चेन्नई सुपर किंग्स का। चेन्नई सुपर किंग्स के कैप्टन पहले एम एस धोनी हुआ करते थे, नाउ ऋतुराज गायकवाड़ हुआ आ, अब हैं, तो ये आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कह रहा है कि 20 ईयर ओल्ड नयन जेम्स, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है विमेंस में लॉन्ग जंप में, third Indian Olymp open jump competition में। और ये किस स्टेट से हैं? ये जो नय नयन जेम्स हैं ये किस स्टेट से हैं, बताएं, स्पीड में आंसर करें कि नयन जेम्स जो हैं ये किस स्टेट से हैं। वेल डन, बहुत बहुत बढ़िया। हाँ, ये किस स्टेट से हैं, आंसर क्या हो जाएगा? केरला इसका सही जवाब होगा, केरल से आती हैं। ठीक है, ये जो फोटो में आप देख रहे हैं ये आपकी विमेन लॉन्ग जंप में गोल्ड जीता है इन्होंने, ये केरला से आती हैं नयन जेम्स, ये आप ध्यान रखना। मेंस लॉन्ग जंप की बात करें तो केरला के मोहम्मद अनीस हैं, इन ये आप ध्यान रखिएगा। वहीं ये ये दो ही नाम आपके लिए यहाँ से इंपॉर्टेंट बनेंगे, बाकी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट विमेंस कैटेगरी का इंपॉर्टेंट बनेगा नयन जेम्स का नाम। आगे देखिए, who has been introduced Into the World Billiards Museum Hall of Fame? ये कहा गया है World Billiards Museum Hall of Fame में किसे शामिल किया गया है, किसे शामिल किया गया है? एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर दो यार। हम्म, चलिए स्पीड में, स्पीड में, स्पीड में, वेल डन। यहां पर अगर हम बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, किसको? तो पंकज आडवाणी का नाम आपको यहां से याद रखना है। World Billiards Museum of Hall Fame में किसे शामिल किया गया है? पंकज आडवाणी को। ये जो फोटो में आप देख रहे हैं पंकज आडवाणी हैं और इनको Hall of Fame of the World Billiards Museum में शामिल किया गया है। बात करें ये कहां पर लोकेटेड है तो ये संगराव चाइना में लोकेटेड है, तो ये, ये, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who won the women's Premier League 2024 title at the Arun Jaitley Stadium New Delhi. Arun Jaitley Stadium आपसे यहां पर पूछा जा सकता है कि बताइए अरुण जेटली स्टेडियम जो है वो कहां पर है। ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, is this for 3 year LLB, for PU, सभी के लिए है। अगर वहां पर आपका, uh, current affairs and GK section है तो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, आपको ये करना चाहिए, ठीक है। आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा और बहुत कंसाइज किया गया है कंटेंट को, बहुत ज़्यादा, अ, उतना ही लिमिट में रखा गया है कंटेंट, ठीक है। चलो तो यहाँ अगर हम बात करें, एक तो आपके लिए ये इंपॉर्टेंट हो गया, अब इसमें बात करें तो इसका आंसर होगा Royal Challengers Bangalore will be the right answer. Arun Jaitley Stadium कहाँ पर है? नई दिल्ली में, एक वो याद रखना है। दूसरा आपका यहाँ पर आंसर क्या होगा कि ये खिताब किसने जीता है, तो रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के द्वारा जीता गया है। ये बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इंडियंस विमेंस प्रीमियर लीग में डब्ल्यूपीएल में 2024 जो हेल्ड किया गया वो अरुण जेटली स्टेडियम नई दिल्ली में हुआ था। यहाँ पर ट्रॉफी जो है वो आपकी ट्रॉफी और 6 करोड़ इसका प्राइज रहा है, विनर को मिला है, जिसमें रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर आरसीबी आता है, आरसीबी जीता है। <clears throat> रनर अप में दिल्ली कैपिटल रहा है जिसमें 3 करोड़ का, अ, कैश है और उसके बाद में ट्रॉफी है। मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर की बात करते हैं तो दीप्ति शर्मा का नाम आपको यहां से याद रखना है, ठीक है। चलिए हाँ आगे चलेंगे, नेक्स्ट हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि who has recently broken the 16 year old national record in the men's 10,000 meter race? Sheetal, uh, Sheetal Devi, Gulveer Singh, Surendra Singh, Shivani Singh. बताएं स्पीड में आंसर करें कि इसका सही जवाब क्या होगा। हाँ नवराक्षी शर्मा, नवराक्षी शर्मा, आप, मैंने आपको बता दिया है, परेशान मत होइए। अगर जीके सेक्शन आपके उसमें है तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट है ये क्लास, ठीक है। आप, आपको, आपको पंजाब यूनिवर्सिटी का देना है, आपको डीयू का देना है, आपको किसी का भी देना है। हाँ चलो, बाकी का अगर आप ठीक है, तो ये आप यहाँ से ध्यान रखिएगा। आंसर, आ, आंसर की बात कर लें तो इसका आंसर गुलवीर सिंह हो जाएगा। क्या होगा? गुलवीर सिंह जो है वो इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर इंडिया के गुलवीर सिंह जी हैं, इन्होंने रिकॉर्ड ब्रेक किया है, ये इनके द्वारा रिकॉर्ड जो है वो ब्रेक किया गया है। और देखो, मैं अगर मैं आपको बताऊं, आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, डजेंट मैटर, चाहे वो एसएससी हो, चाहे वो गवर्नमेंट, चाहे किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए कर रहे हैं, आप किसी भी यूनिवर्सिटी के लिए कर रहे हैं, आप किसी भी एग्जाम के लिए कर रहे हैं, ठीक है। Current Affairs जिसमें आता है, इसके बाहर Current Affairs नहीं आएगा मार्च मंथ से, इस बात की गारंटी है, इसके बाहर नहीं पूछा जाएगा जितना मैं आज के सेशन में कराने वाला हूं, ठीक है। चलो, तो अभी अगर हम यहां पर बात करें कि टेन, आ, आ, 2024 एथलेटिक्स मीट, यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि जो टेंथ एडिशन हुआ है इसका, आ, जो, जो द टेन इन यूएसए, तो ये आपका कहाँ पर हुआ है? तो ये आपका कैलिफोर्निया यूएसए में कराया गया है, जिसमें 16 ईयर लॉन्ग स्टैंडिंग नेशनल रिकॉर्ड बनाया गया है 10,000 मीटर रेस का, जिसमें गुलवीर सिंह जी के द्वारा बनवाया बनाया गया है। और जब हम गुलवीर सिंह की बात करते हैं, ये उत्तर प्रदेश से आते हैं, ये आप ध्यान रखिएगा। कहाँ से आते हैं? उत्तर प्रदेश से। हाँ चलो आगे चलते हैं, आ, आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की कि who became the youngest cricketer to win the Sir Richard Hadlee medal. बताओ, who became the youngest cricketer to win the Sir Richard Hadlee Hadlee medal. तो इसके करेक्ट आंसर की बात करें, आंसर क्या होगा? आंसर हो जाएगा रचिन रविंद्र। रचिन रविंद्र जो है वो इसका सही जवाब होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा रचिन रविंद्र, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अगर हम बात करें, ये जो आप देख रहे हैं ये रचिन रविंद्र जी हैं और इनको हाल ही में न्यूजीलैंड में आ, सर रिचार्ड हैडली मेडल जो है वो दिया गया है। Rich, Rachin became youngest recipient of the award and join CSK ahead of IPL 2024। और ये रचिन रविंद्र जो है आईपीएल 2024 से पहले सीएसके से जुड़ेंगे, ये ये यहाँ पर बताया गया है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which team has the winner of Pro Kabaddi League session 10। तो जो प्रो कबड्डी लीग सेशन 10 है उसको किसके द्वारा जीता गया है? उसको किसके द्वारा जीता गया है?
चलिए, तो यहाँ पर बात करें पुनेरी पलटन, आपको ध्यान में रखना है, पुनेरी पलटन इसका करेक्ट आंसर होगा। ये जो फोटो में आप देख रहे हैं ये पुनेरी पलटन है और ये फर्स्ट टाइम जो है आपका टेंथ एडिशन ये हुआ है, जिसमें प्रो कबड्डी लीग इनके द्वारा फर्स्ट टाइम जीता गया है। रनर अप में हरियाणा रहा है। ठीक है, चलो आगे चलेंगे, नेक्स्ट देखेंगे कि who did Sun Sunrisers Hyderabad appoints as captain before IPL 2024। तो इसका आंसर क्या होगा आईपीएल 2024 से? तो पैट क्यूमिंस का नाम आपको याद रखना है, पैट क्यूमिंस सनराइजर्स हैदराबाद का। ठीक है, तो पैट क्यूमिंस को कैप्टन बनाया गया है। Pat Cummins bought by SRH for 20.5 crore. इनको एसआरएच के द्वारा आ, कितने का 25 करोड़ 20.5 करोड़ में आ, खरीदा गया है। पैट क्यूमिंस की बात की जा रही है। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट है who was selected to United States Golf Association in March 2024। March 2024 में United States golf golf association के लिए किसे चुना गया है? हम्म किसे चुना गया है फटाफट से बताएं, स्पीड में आंसर करें कि इसका सही जवाब क्या होगा। अभी हमने बात करी थी पैट क्यूमिंस की, नाउ अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर टाइगर वुड्स की। टाइगर वुड्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे कि रेनॉन गोल्फर हैं टाइगर वुड्स, ये सिलेक्ट किए गए हैं बॉब जॉन्स अवार्ड के लिए और ये हाईएस्ट ऑनर है कहाँ का, यूएसजीए, यूएस गोल्फ एसोसिएशन का, जो अमेरिका है वहाँ पर जो गोल्फ एसोसिएशन है उसका हाईएस्ट अवार्ड है और उस हाईएस्ट अवार्ड के लिए टाइगर वुड्स को सिलेक्ट किया गया है। ठीक है, और फिफ्टींथ टाइम मेजर चैंपियन रहे हैं, नाइन टाइम यूएसजीए चैंपियन रहे हैं टाइगर वुड्स, ये जो फोटो में आप देख रहे हैं। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे जो हमारे रैंकिंग्स और इंडेक्सेस हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस की, कि रैंकिंग और इंडेक्सेस में कौन-कौन से क्वेश्चंस जो हैं वो आपके लिए यहाँ से इंपॉर्टेंट बन सकते हैं, उन सभी क्वेश्चंस की हम बात करेंगे। ठीक है, बहुत ज़बरदस्त तरीके से इस सेशन को डिज़ाइन किया गया है, मैं फिर से आपको वही चीज़ बोल रहा हूँ। ठीक है, तो अभी अगर हम यहाँ पर बात करें कि विदाउट हम हम कोई टाइम वेस्ट नहीं कर रहे हैं, पॉइंट टू पॉइंट बात कर रहे हैं और पूरा बढ़िया तरीके से कंटेंट को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। According to the third food waste index report, how much food is wasted annually worldwide? आपसे पूछा जा रहा है कि कितना परसेंट एनुअली जो है वो खाना बर्बाद होता है, कितना परसेंट खाना बर्बाद होता है दुनिया भर में, यानी कि वर्ल्ड वाइड की बात की जा रही है, विश्व भर में कितना परसेंट खाना बर्बाद होता है। बात करें कितना परसेंट खाना बर्बाद होता है तो 19 परसेंट बर्बाद होता है। वो अलग अलग तरीके से बर्बाद होता है, लेकिन बर्बाद की बात की जा रही है। वो चाहे हम अपने घर में खा थाली में खाना छोड़ देते हों, चाहे वो हम डस्टबिन में डालते हों, वो चाहे खाना जो है वो आपका रेस्टोरेंट का हो, आपका वहाँ वहाँ की बात की जा रही है, वो किसी भी तरीके से जो खाना बर्बाद हो, हो रहा है वो टोटल 19 परसेंट आपका हो रहा है। ये यहाँ पर डेटा जो है वो लाया, रिलीज किया गया है। डेटा किसके द्वारा रिलीज किया गया है? यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा इस डेटा को रिलीज किया गया है और जिसमें बताया गया है कि फूड वेस्टेज कितना है, तो 19 परसेंट है। और यहाँ पर एक टारगेट भी रखा गया है, है world food waste by thirty percent twenty thirty. तो यहाँ पर वेस्टेज को कम किया जाएगा और उसके बारे में लोगों को अवेयर किया जाएगा। वही यहाँ पर टारगेट रखा है कि भोजन की बर्बादी के बारे में जागरूकता बढ़ाना और खाद्य बर्बादी को आधा करना यहाँ पर इनका टारगेट है। बाकी 19 परसेंट यहाँ पर अभी भी खाना बर्बाद हो रहा है, जिससे बात करें अगर हम तो 1.05 अरब टन भोजन और मतलब या उपभोक्ताओं के लिए उपलब्ध भोजन का 19 परसेंट। आगे देखिए बात करें as per the Hurun rich list. हाँ, अगर हम बात करें हुरून रिच लिस्ट की तो हुरून रिच लिस्ट जो रिपोर्ट है ये रिलीज की गई है and which city of India rises to third in billionaire capital rankings. ये सब इनको कैसे पता चलता है? भूपेंद्र जोगी जी, भूपेंद्र सर, ये प्रॉपर टीम होती है इसके लिए, प्रॉपर ये लोग काम करते हैं उस पर, इनका इनका पूरा अलग से एक पूरा टीम रहती है जो इस पे इस रिसर्च करती है। और ये डेटा रिसर्च जो है वो न्यूज़पेपर से आता है, बहुत सारे वो न्यूज़ से आता है, है ना। वो फील्ड में जाके तो नहीं देखते हैं, हैं, ऐसा तो मुझे भी लगता है। हाँ, लेकिन ये रिपोर्ट्स जो हैं वो आपके जो मीडिया है जो बाकी की ये बहुत लंबी रिसर्च चलती है, उसके बाद में ये डेटा निकल के आता है, जैसे ये निकल के आया है। अब हुरून रिच लिस्ट में बात करें कि अब भारत का कौन सा शहर अरबपति पूंजी में तीसरे स्थान पर है, तो ये वर्ल्ड में तीसरे नंबर पे मुंबई आता है। अब ध्यान से अगर आप देखेंगे मुंबई एशियन सिटीज़ में हाईएस्ट बिलेनियर है। एशियन सिटीज़ में अगर हम बात करें जो एशिया के शहर हैं, एशिया के शहरों में मुंबई पहले नंबर पे आता है। किसके मामले में? रिचेस्ट रिचेस्ट के मामले में, ये आपको हाईएस्ट बिलेनियर के मामले में। वहीं न्यूयॉर्क जो है वो ग्लोबली पहले नंबर पे आता है। बात करें कि जो इंडिया जो है वो थर्ड नंबर पे आता है बिलियनियर्स की लिस्ट में, अरबपतियों की लिस्ट में, अरबपतियों की सूची में भारत जो है वो तीसरे स्थान पर आता है। दिल्ली की अगर हम बात करें, दिल्ली किस नंबर पे आता है, ये मैंने डेली Current Affairs की क्लास में बताया हुआ था, आप एक बार कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट देखिए, what position has India been placed in the annual World Happiness Report. World Happiness Report की बात की गई है, जिसको यूनाइटेड नेशंस के द्वारा ये डेटा रिलीज किया जाता है और इस डेटा में आपसे ये पूछा जा रहा है कि बताइए इंडिया का रैंक क्या है, इंडिया का रैंक क्या है, बताएं। वेल डन, इंडिया का रैंक क्या है? इंडिया का रैंक 126 है। बात करें यहाँ पर अगर हम आ, कि आ, और भी यहाँ पर टॉप किसके द्वारा किया गया है उन सभी की बात कर लेते हैं। जैसे टॉप की बात करें कि टॉप किसने किया है, तो टॉप किया गया है फिनलैंड के द्वारा, ठीक है। बाकी यूनाइटेड नेशंस के द्वारा इसको रिलीज किया जाता है। इंडिया 126वें स्थान पर है। अफगानिस्तान जो है वो लीस्ट पोजीशन पर आता है। पाकिस्तान 110वें नंबर पर आता है। पाकिस्तान का भी रैंक जो है वो ठीक है। वहीं आ, आ, बाकी के अगर हम बात करते हैं कि बांग्लादेश और श्रीलंका, तो वो भी ठीक ठाक पोजीशन पर आते हैं। इंडिया का रैंक आपको ध्यान में रखना है, बाकी टॉप किसके द्वारा किया गया है वो याद रखना है। कह रहा है according to the sixth annual world air quality report which city is the most polluted city. अगर हम एयर क्वालिटी रिपोर्ट के अनुसार बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड सिटी कौन सा है, सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड सिटी जो है वो कौन सा है, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है। आंसर की बात करें सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड सिटी कौन सा है, आंसर हो जाएगा बेगूसराय है सबसे ज़्यादा। अगर हम बात करते हैं I Q air index के द्वारा और जो रिपोर्ट रिलीज की गई है उसके द्वारा, टॉप पॉल्यूटेड कंट्रीज में बांग्लादेश आता है कि टॉप पॉल्यूटेड कंट्रीज में कौन है, बांग्लादेश है। और यहाँ पर इंडिया थर्ड नंबर पर आता है। मोस्ट पॉपुलेट पॉल्यूटेड कंट्रीज की लिस्ट में भारत तीसरे स्थान पर आता है। कनाडा जो है वो मोस्ट पॉल्यूटेड कंट्री है in the northern northern America, ये आप ध्यान रखिएगा। और बाकी हमने अभी बाकी बेगूसराय की तो बात कर ही ली है। आगे देखिए नेक्स्ट है, what is the rank of India in gender inequality index 2022। बताएं फटाफट से, जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स 2022 की बात की गई है। इसमें अगर हम देखते हैं तो 108 रैंक है भारत का जेंडर लैंगिक असमानता सूचकांक में। यहाँ पर अगर बात की जाए तो आप ध्यान रखिएगा कि इंडिया का रैंक क्या है। इंडिया का रैंक पहले आ, इन, आ, एक, अभी एक सौ बाईस हुआ करता था एक सौ इक्यानवे कंट्रीज़ में से 2021 के अकॉर्डिंग अगर हम बात करते हैं, लेकिन नाउ अभी ये 108 हुआ है। एक सौ तिरानवे कंट्रीज में से। ये रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज की जाती है? यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा इस रिलेट इस रिपोर्ट को रिलीज किया जाता है। टॉप किया गया है स्विट्जरलैंड के द्वारा, सेकंड नॉर्वे है और थर्ड आपका आयरलैंड है। ठीक है, चलो और बाकी अगर हम बात करें कि यहाँ पर आगे चलेंगे, नेक्स्ट हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। एज पर सिपरी, सिपरी के अकॉर्डिंग बात की गई है कि सिपरी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अगर हम देखें मार्च 2024 में इंडिया का पोजीशन क्या है वर्ल्ड आर्म्स इंपोर्टिंग कंट्रीज में, वर्ल्ड्स आर्म्स इंपोर्टिंग कंट्रीज में पूछा गया है। पीडीएफ मिल जाएगा इसका, पीडीएफ आपको टेलीग्राम से मिल जाएगा, टेलीग्राम से इसका पीडीएफ आप सभी लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, हम्म चलो बहुत बढ़िया। आंसर की बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा? फर्स्ट इसका सही जवाब होगा, पहला इसका करेक्ट आंसर होगा, फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर होगा। सिपरी की बात की गई है, सिपरी के द्वारा यहाँ पर हाल ही में एक रिपोर्ट रिलीज की गई है और जब हम सिपरी की बात करते हैं तो यहाँ से याद रखिएगा कि सिपरी का फुल फॉर्म है Stockholm International Peace Research Institute, जिसमें इंडिया जो है वो टॉप इंपोर्टर है किसका? आर्म्स का, यानी कि हथियारों का। ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा। और सबसे ज़्यादा इंडिया कहाँ से हथियार आयात करता है? तो इंपोर्ट करता है रशिया से। और एक्सपोर्ट सबसे ज़्यादा कौन करता है? यूएसए सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है, वो आप ध्यान रखिएगा। कह रहा है according to S and P Global the Indian economy in 2024-25 is expected to grow by. हाँ जी बताइए स्पीड में, मैं क्लास कर रही हूँ, बगल वाले घर में फायरिंग हो रही है, लड़ाई हो रही होगी, फायरिंग क्या देखे रहना, तुम्हारे पास ना चली आए गोली। चलो पढ़ लो अभी, उधर ध्यान मत दो, इधर आंसर करो फटाफट से कि इसके करेक्ट आंसर की बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा, 6.8% will be the right answer. ठीक है, नेक्स्ट अभी अगर हम बात करें तो बाकी का पूरा चार्ट मैंने यहाँ पर दिया हुआ है, इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, एक बार पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा टेलीग्राम से। अब हम बात करेंगे गवर्नमेंट स्कीम्स की। आ, इंडिया, इंडिया में जो गवर्नमेंट स्कीम्स हैं वो अलग-अलग जगहों पर हैं। जैसे लाइक अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पर गवर्नमेंट स्कीम्स स्टेट्स की भी देखने को मिलेंगी, सेंट्रल की भी गवर्नमेंट स्कीम्स देखने को मिलेंगी। तो सभी गवर्नमेंट स्कीम्स जो हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट होती हैं और यहाँ पर हम वो सभी गवर्नमेंट स्कीम्स को कवर करेंगे।
चलो। आगे चलते हैं, यहाँ पर बात करें गवर्नमेंट स्कीम्स की, तो गवर्नमेंट स्कीम्स में सबसे पहली स्कीम है name India's first reusable launch vehicle which was successfully launch in Chitradurga Karnataka. Bharat के पहले पुनः प्रयोज्य लॉन्च वाहन का नाम बताइए जिसे कर्नाटका के चित्रदुर्ग में सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर होगा पुष्पक। किसको लॉन्च किया गया था? पुष्पक यहाँ पर सही जवाब होगा। ठीक है, किसको लॉन्च किया गया था? पुष्पक को लॉन्च किया गया था इसरो के द्वारा, ये आप ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा। आगे चलेंगे, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला सवाल है कि विच स्टेट क्रिएटेड, किस राज्य के द्वारा यहाँ पर हिस्ट्री क्रिएट किया गया है और इंडिया का सेकेंड प्राइवेटली डेवलप्ड रॉकेट इनके द्वारा तैयार किया गया है, बताएं फटाफट से। हाँ, पीडीएफ आपको मिल जाएगा, टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा, मैं कई एक बार बता चुका हूं आपको। चलो अब यहां पर अगर हम इसके सही जवाब की बात करें तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा आपका तमिलनाडु का आंसर क्या होगा? आंसर हो जाएगा तमिलनाडु, ये आप ध्यान रखिएगा। चलो Agnibaan sorted by Agnikul Cosmos Tamil Nadu startup है और India first private pad launch है सेमी क्रायोजेनिक इंजन रॉकेट के साथ में। ठीक है, चलो आगे देखो, how many railway trains got eat right station certification. बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करें कि यहाँ पर ये कहा गया है कि कौन सा रेलवे ट्रेन है जिसको ईट राइट स्टेशन सर्टिफिकेशन मिला है, कितने रेल कितने ट्रेन को ईट राइट स्टेशन का प्रमाण मिला है, कितने स्टेशनों को मिला है, 150 स्टेशनों को मिला है, 150 स्टेशनों को मिला मिला है, ये आप ध्यान रखिएगा। जिसमें क्या है, जिसमें identification of Indian railway station and FSSAI licensing registration होगा, फिर फ्री ऑडिट किया जाएगा स्टेशंस का फूड सेफ्टी के द्वारा, और इसमें फिर आपका ट्रेनिंग कराई जाएगी फूड हैंडल्स की रेलवे में कैसे क्या करना है, और फाइनल ऑडिट के बाद में यहाँ पर एजेंसी जो है सिक्स मंथ के अंदर अंदर सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा F S S S F S S A I के द्वारा, वो ठीक है, तो वो आप ध्यान रखना, वो इंपॉर्टेंट बनेगा। फिर आपका रेगुलर इंस्पेक्शन जो है वो चलता रहेगा और सर्टिफिकेट का रिन्यूअल जो है वो दो साल में होगा। और ये certificate F S S A I F S S A I के द्वारा दिया जाएगा, ये आप ध्यान रखिएगा। कितने? पचा एक सौ पचास रेलवे स्टेशंस को, जिसमें पैसेंजर्स और वेंडर्स को हेल्प मिलेगी, पैसेंजर्स को हेल्प मिलेगी खाना खाने में। और तमिलनाडु बोला है मैंने, तमिलनाडु बोला है, तमिलनाडु नहीं बोला है। वो फ्लो फ्लो में हो गया हो तो हो गया हो, तमिलनाडु भाई वाह। चलो तो ये आप ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं, बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर मोदी की। प्राइम मिनिस्टर मोदी के द्वारा लॉन्च किया गया है hydrogen powered ferry built at which company. ठीक है, अभी अगर हम यहाँ पर बात करें तो आपको यहाँ से क्या याद रखना है कि इसका सही जवाब क्या होगा। आंसर हो जाएगा Cochin Shipyard Limited will be the right answer. Cochin Shipyard Limited correct answer होगा। तो प्राइम मिनिस्टर मोदी के द्वारा first hydrogen fuel cell ferry जो है वो लॉन्च किया गया है और ये वर्चुअली लॉन्च किया गया है। और हाइड्रोजन फ्यूल सेल फेरी ठीक कहाँ पर किया गया है तो कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड में किया गया है, जिसको डेवलप किया गया है वाराणसी उत्तर प्रदेश में। ये जो आप देख रहे हो ये आपका शिपयार्ड सेल है, ये फेरी, ये आप ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Shyama Prasad Mukherjee port was in recent news and it is located in which state. ये पोर्ट हाल ही खबरों में था और इस ये जो है आपका कहाँ पर स्थित है श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट, बताइए फटाफट से श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट कहाँ पर स्थित है। वेल डन। आंसर की बात करें, श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट की जब बात की जाती है तो आंसर आपको यहाँ से ध्यान में रखना है, इंपॉर्टेंट बनेगा कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट जो है वो कहाँ पर रिसेंटली न्यूज में था, ये कहाँ पर है, तो आंसर हो जाएगा वेस्ट बंगाल में है। कहाँ पर है? वेस्ट बंगाल में है श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट, कोलकाता वेस्ट बंगाल में है। ठीक है, चलो आगे देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन को। अगला सवाल आपसे क्या कह रहा है, कह रहा है कि navy will commission a new base INS Jatayu on Minicoy island, it is situated in which UTs states. बताओ फटाफट से कि इसका सही जवाब क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। यहां पर अगर हम इसके करेक्ट आंसर की बात करें तो लक्षद्वीप जो है वो इसका सही जवाब होगा, लक्षद्वीप जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। Indian navy to commission New base INS Jatayu कहाँ पर? लक्षद्वीप मिनी मिनिकॉय आइलैंड में। तो मिनिकॉय आइलैंड आपसे पूछा जा सकता है कि बताइए कहाँ पर है, तो वो भी आपको ध्यान में रखना है कि लक्षद्वीप में है, लक्षद्वीप में है, ये आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि in which state was Chapchar Kut festival celebrated recently, कहां पर मनाया गया है? इंपॉर्टेंट है चापचर कुट फेस्टिवल कहां पर सेलिब्रेट किया गया है, कहां पर मनाया गया है, बताएं। चापचर कुट की बात की गई है। चापचर कुट की जब हम बात करते हैं तो मिजोरम आपको यहां से ध्यान में रखना है। Mizoram will be the right answer, Mizoram correct answer होगा। मिजोरम के द्वारा ये चापचर कुट फेस्टिवल जो है वो मनाया गया है। ये ग्रेड ग्रैंडेस्ट फेस्टिवल है, स्प्रिंग फेस्टिवल है मिजोरम का, और इसको 1450 से 1700 एडी से मनाया जा रहा है। एनुअली इसको मार्च के महीने में मनाया जाता है, पहले फ्राइडे को। ये भी आप याद रखिएगा कि कब मनाते हैं, मार्च के महीने में मनाते हैं, पहले फ्राइडे को मनाते हैं, वो भी इंपॉर्टेंट बनेगा। बात करें पहली बार जो सेलिब्रेट किया गया था वो सीपुई गांव में सेलिब्रेट किया गया था। इंपॉर्टेंट फेस्टिवल और भी हैं, जैसे चापचरकुट फेस्टिवल है, अंथूरियम फेस्टिवल है, लुक्का कुट फेस्टिवल है। ये कहाँ के फेस्टिवल हैं? ये आपके मिजोरम के फेस्टिवल हैं, ठीक है। हालांकि यहाँ पर चापचर कुट जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, after whom was new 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 marine species of sea slug mollusc discovered by Geological Survey of India named. Geological Survey of India के द्वारा खोजा गया है। कौन सी प्रजाति है, किसके नाम पर इसका नाम रखा गया है? uh, खोजी गई समुद्री स्लग की प्रजाति, तो द्रौपदी मुर्मू जी के नाम पर इसका नाम रखा गया है, ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के नाम पर। ये जो देख रहे हो इसकी बात की जा रही है, ये आ, मरीन स्पेसीज हैं और इसका नाम जो है वो द्रौपदी मुर्मू जी के नाम पर रखा गया है। आगे नेक्स्ट आपका क्वेश्चन कि Indian Navy commission newly inducted M H sixty R Sea Hawk multi role helicopter at which I N S in Kochi. बताएं, स्पीड में आंसर करें कि इसका सही जवाब क्या होगा।
वेल डन। आंसर की बात करें तो आंसर आपको आईएनएस गरुड़ याद रखना है, आईएनएस गरुड़, आईएनएस गरुड़, ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा, आईएनएस गरुड़। नेक्स्ट देखो, कटक रूपा तराकासी, ये रिसेंटली इसको जीआई टैग मिला है, ये कहाँ से है? तराकासी की बात की गई है तो तराकासी की बात करें, तराकासी का मतलब है तार कसना, ठीक है, जो तार होता है उसको ऐसे करके जब कसते हैं वही तरकसी की बात की जा रही है। और ये कहाँ का है? तो ये उड़ीसा का है, जिसको हाल ही में जीआई टैग मिला है। उड़ीसा का है जिसको हाल ही में जीआई टैग मिला है। कटक रूपा तराकासी है, ये बैंगलोर मुस्लिम जीआई, इसको जीआई टैग मिला है, उड़ीसा का है, ये आप ध्यान रखना। सिल्वर का तार और इसको कसना, तो वो आपका तराकसी हो जाएगा। ये इस टाइप से आपको देखने को मिल रहा है कि इसमें तार कस के इसको बनाया गया है। नेक्स्ट देखिए अदिति स्कीम, ये अदिति, अदिति वो गाना भी है तो ना, गाना कौन सा है? अदिति कोई जब अपना लगता है, वो बिछड़ता है तो एक सपना लगता है, ऐसे में कोई कैसे सोच के <laughs> है ना। चलो, कभी कभी अदिति जिंदगी में यूं ही कोई अपना लगता है। आंसर क्या होगा? आंसर हो जाएगा डिफेंस सेक्टर। कभी कभी अदिति वो बिछड़ता है तो एक सपना लगता है, है ना। आगे देखो, तो यहाँ डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी के द्वारा इनॉग्रेट किया गया है। कहां पर? मानिक शॉ सेंटर नई दिल्ली में, ठीक है। हाँ, कभी कभी अदिति। चलो जी, अदिति का फुल फॉर्म क्या है? Accelerate, accelerating development of innovative technologies, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट देखिए आगे अगर हम बात करें कि which country will be the second country after Russia to commercially operate a fast breeder, तो आंसर की बात करें, आंसर हो जाएगा इंडिया। इंडिया दुनिया फास्ट ब्रीडर रिएक्टर का वाणिज्यिक संचालन करने वाला भारत का, मतलब भारत दूसरा राज्य बना है, ठीक है। भारत जो है वो दूसरा राज्य बना है। India's first indigenous prototype fast breeder reactor five hundred eight कहां पर लगा है? तो कलपक्कम तमिलनाडु में लगा है, Kalpakkam Tamil Nadu. And in which state has the widow remarriage promotion scheme been launch recently? ये बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, रीमैरिज। चलो बताओ, आंसर की बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? स्पीड में बताओ। बहुत बहुत रीमैरिज की बात की गई है, रीमैरिज की बात की गई है कि रीमैरिज इसको किया गया है तो विडो की रीमैरिजेस के लिए है, तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा झारखंड, झारखंड, ठीक है। यहां पर अगर हम बात करें तो झारखंड में विधवा की बात की गई है कि झारखंड में झारखंड के चीफ मिनिस्टर के द्वारा रीमैरिज प्रमोशन स्कीम लॉन्च की गई है, जिसमें दो लाख रुपए का असिस्टेंस दिया जाएगा। नेक्स्ट है कि which state has introduced its first generic AI teacher Iris, ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? इरिस एआई टीचर है, ये किसके द्वारा किया गया है? इसका आंसर क्या हो जाएगा? केरला इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। केरल जो है वो इसका सही जवाब होगा, केरल। केरल के द्वारा ये किया गया है आपका तिरुवनंतपुरम के एक स्कूल में, ये देख रहे हो आप AI teacher. How many members can be there in Lokpal including chairperson? चलिए बताइए स्पीड में कितने लोग होते हैं? तो नाइन मेंबर होते हैं। कितने? नाइन मेंबर होते हैं। Lokpal of India chairperson Shri justice Ajay Manikrao Khanwilkar हैं। इन्होंने किसका स्थान लिया है? आज सुबह वाली क्लास में कराया था मैंने, आज सुबह वाली क्लास में कराया था, ठीक है। बाकी अभी रिसेंट में नए मेंबर बने हैं तो वो आप ध्यान रखिएगा। टोटल लोकपाल की बात करें तो लोकपाल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। लोकपाल लोकायुक्त एक्ट लाया गया था दो हज़ार तेरह में। टेन्योर पाँच साल का होता है या फिर उनकी सत्तर साल की एज तक। पिनाकी चंद्र घोष पहले लोकपाल थे, सेकेंड जो है वो खानविलकर हैं। बस दैट्स इट। नौ मेंबर होते हैं चेयरमैन को इंक्लूड करके और चार जुडिशियल मेंबर्स को इंक्लूड करके। नेक्स्ट है आपका in the recent report release by Brand Finance Insurance which Indian insurance company has emerged as the world's strongest insurance brand? फटाफट से बताएं कि इसका सही जवाब क्या होगा। जब तक पूरा कंप्लीट नहीं करा दूंगा मैं तब तक तो मैं यहां से नहीं हिलने वाला हूं, ठीक है। तो अभी थोड़ा सा टाइम जरूर लगेगा बट हम पूरा कंप्लीट कवर करेंगे। चलिए हाँ जी, आंसर की बात करें तो एलआईसी आप ध्यान रखिएगा, एलआईसी, ठीक, ये आप ध्यान रखिएगा, सबसे मजबूत बीमा ब्रांड बनकर उभरी है एलआईसी। कौन बनी है? एलआईसी बनी है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, in which state is the world's first Om shaped temple located? विश्व का पहला ओम आकार का मंदिर किस राज्य में स्थित है? ओम आकार का मंदिर जो है वो किस राज्य में स्थित है, बताएं। ओम आकार का मंदिर पूछा गया है। आंसर की बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? राजस्थान करेक्ट आंसर होगा। Rajasthan will be the right answer, ठीक है। एंड वर्ल्ड्स वर्ल्ड का पहला ओम शेप्ड टेम्पल इनॉग्रेट किया गया है पाली राजस्थान में, ठीक है। टू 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 फिफ्टी एकड़ में बना हुआ है, ओम सिंबल की शेप में, नागर स्टाइल में इसको बनाया गया है। ये जो आप देख रहे हो ये आपका ओम टेम्पल है, ओम के आकार का बना हुआ है। इस तरीके से आपको ये देखने को मिलेगा आकार इसका, ये ये ओम आकार में बनाया बनाया हुआ टेम्पल है और यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा, ठीक है। चलो आगे देखिए, राजस्थान में बना है। In which state has recently implemented Krishak Unnati Yojana? Krishak Unnati Yojana की बात की गई है, तो आंसर की बात करें कृषक उन्नति योजना में छत्तीसगढ़ आपको ध्यान में रखना है। कौन सा? छत्तीसगढ़ याद रखना है, ठीक है। बाकी छत्तीसगढ़ के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है और महत्वपूर्ण बनेगा। आगे चलेंगे, नेक्स्ट है आपका Numaligarh refinery was in news recently and it is located in which state of India? फटाफट से बताएं कि इसका सही जवाब क्या होगा। नुमालीगढ़ रिफाइनरी हाल ही में खबरों में थी, यह भारत के किस राज्य में स्थित है? ये भारत के किस राज्य में स्थित है? जब हम इसके करेक्ट आंसर की बात करते हैं तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा असम में स्थित है। कहाँ पर है? असम, असम में स्थित है। कहाँ पर? असम में है, ठीक है। ये आप ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट बनेगा, ठीक। चलो नेक्स्ट देखो, अहमदनगर सिटी का रीनेम किया गया है, अहमदनगर सिटी का नाम चेंज किया गया है। अहमदनगर सिटी का नाम चेंज करके क्या किया गया है ये आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। फटाफट से बताएं आ, कि क्या किया गया है।
अहमदनगर सिटी का नाम चेंज करके क्या किया गया है? चलो आंसर की बात करें तो इसका नाम क्या किया गया है? अहिल्यानगर, अहिल्यानगर, ठीक है। आगे देखो, यहाँ पर अगर बात करें तो कुछ एक और पॉइंट्स इंपॉर्टेंट बनेंगे, लाइक यहाँ पर महाराष्ट्र कैबिनेट ने अनाउंस किया है अहिल्याबाई होलकर के नाम पे नाम रखा गया है अहिल्यानगर, अहमदनगर का, ठीक है। और उसी में महाराष्ट्र का जो औरंगाबाद है उसका उस्मानाबाद किया गया है और छत्रपति, छत्रपति संभाजी नगर एंड धाराशिव रिस्पेक्टली, मतलब औरंगाबाद का नाम बदलकर यहाँ पर छत्रपति संभाजी नगर किया गया है और उस्मा, उस्मानाबाद का नाम बदलकर धाराशिव किया गया है। ये आप ध्यान रखना, महाराष्ट्र वालों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिनका एम एच सेट का पेपर है फाइव ईयर वाला। नेक्स्ट देखो, which state has become the first state to decide to purchase land in the union territory of Jammu and Kashmir, किसने यहाँ पर डिसाइड किया है? नाम चेंज होते रहते हैं, उसमें उस पर क्या ही दिक्कत है, नाम आम तो चेंज होते रहते हैं। जब जो रूलर आता है, जब जिसका शासन होता है, जब जिसकी सत्ता होती है, तो वो उसके मुताबिक वो अपने हिसाब से नाम रखता है। हाँ, चलो, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा महाराष्ट्र के द्वारा ये डिसाइड किया गया है। किसके द्वारा? महाराष्ट्र के द्वारा। महाराष्ट्र जो है वो ज़मीन ज़मीन ले रहा है 2.5 एकड़ ऑफ़ लैंड, ठीक है। और यहाँ पर बना स्टेट बिल्डिंग बनाया जाएगा 8.61 8.8.16 करोड़ से। आगे देखो कह रहा है which party emerge as the top recipient all political parties through electoral bond scheme. Electoral bond scheme में सबसे ज्यादा चंदा, सबसे ज्यादा डोनेशन किस पार्टी के द्वारा लिया गया है? और ये आज के सेशन का हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। बाकी फिर हम आपसे कल सुबह 10 बजे मिलेंगे। बाकी का जो रह जाएगा, मतलब जो रह गया है वो मैं आपको धीरे धीरे सुबह 10 बजे वाली क्लास में और रात 9 बजे वाली क्लास में कवर करा दूंगा। रेगुलर फॉलो करो, आपको कुछ और करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जीके और Current Affairs के सेक्शन में। चलिए फिर थैंक यू सो मच, जय हिंद। आप सभी अपना ध्यान रखिएगा, फिर आपसे मुलाकात।